पर आज से पवित्र बाबा की अमरनात यात्रा का आगाज हो चुका है शिरुवात हो चुकी है जम्मू से दूसरा जथा भी रवाना कर दिया गया है पहला जथा कड़ी सुरक्षा के बीच आगे बढ़ चला है कश्मीरियों ने हार पहना कर स्वागत किया है और पहला जथा नुनवान बेस कैंप पहुँचा है 30 जून को 3488 शधालू का पहला जथा निकला था और दोनों जो यात्रा मार्ग है चाहे वो बाल्टालू या पहलगाम है दोनों ही यात्रा मार्गों में सुरक्षा काफी मजबूत कर दी गई है 62 दिनों की ये कुल यात्रा है क्योंकि कह दो दो महिनें का है 2-2 मासका है लहाजा 62 दिनों की ये पूरी यात्रा होगी और स्วास्त विवस्ताओं के साथ साथ सुरक्षा यअन्य चीजों की खास तैयारिया भी साशन प्रसाशन सरकार द्वारा की गई है तो इस साल के अमरناथ यात्रा शुरू हो चुकी है प्रारम ह बढ़ चले हैं यात्रा के लिए पहले जत्ते में 3488 यात्रियों को रवाना किया गया दोनों ही यात्रा मारगों पार जो रूट्स हैं वो काफि सुरक्षित की गई हैं तो कश्मीर की बड़ी बड़ी पहाड़ियों की बीच 3880 मीटर की उचाइब पर बाव बरफानी की ये प पर याता हूं बहुत अच्छा लग रहा बोले के पास आके 30 साल ते आता हूं और आपके भीट ज्यादा हो गई और शधिता लूब हो बहुत आरे सबको अच्छा लग रहा है बारी शोरी बादलॉमें बारी शोरी आगे बरब भी है और बहुत मजा आरा बंबं, बोले भो लेके हमारे को जितने भी लोग है शदालू सुब के दर्शेन होईंगे और जाए भारत माता मेरा नाम लेखराज महार है और मैं गाज़ेबाद यूपी से यहां आया हूं और मैं लगाता है पिछले 20 बरसों से अमर्नाथ की आत्रा कर रहा हूं और यहां करके लगता है कि वा जो लोग अभी मेरी बात को सुन पा रहे हैं मुझको देख पा रहे हैं उनसे दुझारिस करोंगा क्यों यात्रा पर रहा है और बहुत सुन्दर यात्रा भगवान बोले का आश्रवाद प्राप्त है मैं इंदौर से हूं इंदौर मध्य प्रदेश रजनी खेतान यह अमर तो बार्टाल में बहुत सारे कैंप लगे हैं और उन्होंने कैंप में भी काफी फैसिलिटी दूई है इसके अलावा थोड़ी थोड़ी से दूरी पर हम चलते हैं तो लنगर लगे हैं और उन लगर में बहुत अच्छी खाने की पीने relative की चाय नाश्टे की विवस्था की गई है और वास्तों में वो लोग परिवार की तरह बहन जी थोड़ा सा ले लीजिए भाई साथ जोड़कर बुलाकर दे रहे हैं उसके साथ साथ वो इंस्ट्रक्शन भी दे रहे हैं कि जूटा नहीं छोड़ना है जूटा छोड़ना पाफ है या आपको 500 फाइन देना करनी है कि इस बार गौर्णमेंट ने इस तरीके के काड़ बनवाए हैं उसमें हमें दो दिन सफर करना पड़ा के वाई सी अपडेट और है वगिरा के तो हम इंदार से रेजिस्ट्रेशन करवा के आये थे मगर ये काड़ बनाने के लिए और परसनल आपका डाट डेटा को अपडेट करने के लिए काफी मशक्कत की दी है जो कि हम सब के लिए सुरक्षा की द्रश्टी से बहुत अच्छी है रजनी खेतार इंदार मध्यप्रदेश जैब होने आज यहां पर डोमेल से हम लोगों ने पहला जथा जो है यातियों का वो हम लोगों से छोट रहे हैं और इस यात्रा के लिए मैं सबी के कामणा करता हूँ कि हमारे उपर इश्ट का अश्रवात बना रहे है और यात्रा मंगल में चले यातियों से भी मैं ने वि जिस प्रथम यात्रा के अंदर जुड़े हुए हैं उन सब लोग का मैं बहुत दिन्यवात करता हूँ और आशा करता हूँ कि सभी यह यात्रा जोने सब्सक्राइब करता हूँ और अब हमारे पास में क्यूंकि अभी भी रेश्टर्शन चल रहे हैं कुश्रुम हमारे हैं सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोग को फिगर्स हैं वो शाम तक मिल जाएंगे और अभी हम लोग यहां से अभी छोड़ रहे हैं तो हमारे पास नग्वग अभी 7000-8000 क्यास पस्याइब हैं सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोग अपनी यात्रा को मंगल में तरीके से करें आराम से इंज्वए करते हैं इसमें कहीं भगदर नहीं बचानी है और जहां पर भी किसी को कोई सहाथा लगती है किसी के अगर सांस फूलती है किसी को अगर कुछ ट्रैक पर लगता है कि उसको घबरावट हो रही है तो अपने नजदी के हमारे जगे जगे पर हमारे सारे वालिंटियर्स लगे हुए इस समें अगर आप रेल पत्री पर देखेंगे तो सारे पोल्स जगमगार हैं पूरी तरीके से और इस बार जहला लोगभी लाइटिंग में बहुत अच्छा रेजमेंट करा गया हम आपे बहुत सुंदर घंडारों उपर सजा हुआ है मेरा नाम रवी कुमर विजय है मैं अपने साथियों के साथ दिल्ली से चलकर यहां तक पहुंचा हूँ पहले हम जम्मू जम्मू सिस्री नगर फिर वाया होते वे आज हम रहिल पत्री बाल तल पहुंचे हैं पीस केम पे आगए हैं यहां पे हमने अपने सभी दोस्तों के स बढ़िया है सब कुछ अच्छा रहा किसी दर की कोई परिशानी नहीं रही आगे भी नहीं रही है उपर भी नहीं रहेगी हमें तो नहीं लगता डर खौफ नहीं है ऐसा कुछ भी महसूस नहीं होता और आगे भी नहीं